बाबा साहब ने सभी धर्मों का अध्ययन करने के बाद बौद्ध धर्म को अपनाया, क्योंकि बौद्ध धर्म में ऊंच नीच नहीं है, बौद्ध धर्म में सभी समान है। बौद्ध धर्म तो अपना स्वामी आपके सिद्धांतों को मानता है, फिर उसका आधार बहुजन हिताय बहुजन सुखाय। इसलिए बौद्ध धर्म में ध्यान का आधार है अपना आप और बहुजन। कुशल मन से बौद्ध जब ध्यान करता है तो वह पहले अपने आप को जानने का प्रयास करता है, इसलिए वो अपना ध्यान अपनी आती जाती सांस पर लगाता है। इसको आनापान सती यानी सांस के आने जाने की स्मृति कहते हैं। अपने मन की सारी गतिविधियों का इस प्रकार ध्यान करते हुए बौद्ध ध्यानी अपने आप को भली प्रकार जान ही नहीं लेता, बल्कि वो अपने मन को पूरी तरह नियंत्रित और संयमित कर लेता है। दूसरे स्तर पर उसका ध्यान संपूर्ण मान और चराचर प्राणियों का आधार मानकर होता है। इस ध्यान भावना का व्यापक प्रभाव पड़ता है। ध्यानी सभी की मंगल भावना करता है। सभी प्राणियों में स्वतःस्फूर्त मैत्री भाव व्याप्त होता है। ऐसा ध्यानी जिस दिशा में अपने ध्यान को प्रसारित करता है, उसी दिशा में मंगलमय वातावरण हो जाता है। इस ध्यान का प्रभाव ध्यान धारण के समय ही प्रतीत होने लगता है। बाबा साहब का मन तो उनके अध्ययन काल में ही काफी नियंत्रित और संयमित था। उनके पूज्य पिताजी ने अपने अनुशासनशीलता के अंतर्गत उन्हें मन पर नियंत्रित करने का अभ्यास कराया था। अपने अध्ययन के दौरान बाबा साहब ने ध्यानपूर्वक अपने मन को अध्ययन पर ही केंद्रित रखा, तभी तो वे अठारह-अठारह घंटे तक अध्ययन में रत रहते थे। फिर अध्ययन से निवृत्त होकर जीवन यापन में लगे तो उन्होंने बहुजन हिताय बहुजन सुखाय के आधार पर इस देश के अछूत समाज के उत्थान और हित सुख पर अपना ध्यान केंद्रित कर दिया। भगवान बुद्ध उनके आराध्य थे और उनका पथ उनका आदर्श था। सारे धर्मों का अध्ययन करने के बाद उन्हें कोई भी धर्म बौद्ध धर्म से अच्छा नहीं जचा। प्रज्ञा के वे आराध्य थे, भगवान बुद्ध के अनुगामी थे। वे जब ध्यान करते थे तो स्वयं में निमग्न हो जाते थे। अध्ययन कक्ष में अध्ययन में मग्न रहते थे। आक्रांत होने पर अध्ययन कक्ष में चंक्रमण करते थे, यानी घूमते फिरते थे और मन मस्तिष्क से भगवान बुद्ध का स्मरण करते हुए चित्त को एकाग्र रखते थे। भगवान बुद्ध का ध्यान ही उनका आधार था। उनका कहना था कि इस ध्यान भावना और मन की साधना के कारण रक्तचाप या और कोई बीमारी नहीं होती। यदि वातावरण के कारण कोई बीमारी हो भी जाए तो ध्यान भावना से उसका दुख नहीं सताता। ऐसी थी भगवान बुद्ध के प्रति और बहुजन के हित सुखार्थ बाबा साहब की ध्यान भावना। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताना और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।